आज हम यहां पे बहुत ही इजी准 मेच हम गुऊने दिरेंगenizक औरन की करने हों दोप के लिक्षच की दोई की दोई की पुपने पराइब की पार, आज हम यहां पर यहां पर को को भी मिक्स्चर में देखे फेट लिया है दही में शक्कर मिला के हम फेटते हैं और मिक्स्चर में ही फेटते हैं अब हम इसमें ये दही का ये बड़ा जो उरत की धोई हमने पीसा है उसका हम चुटा-चुटा बड़ा बनाएंगे बहुत कम समय में ये रेसिपी हमने रिकॉर्ड की है इसलिए इसको हम ऑईल को बदल नहीं पाए हैं इससे कोई इस पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा देखिए हम चोटा-चोटा इस तरह से बड़ा पकोड़ी की तरह निकाल लेंगे उरत की धोई मार्केट में मिलती है उसको रात में लेके आप भीगो दे और सुबह उसको मिक्सी में अच्छे से फेट ले और दही रात में आप दही बना ले और दही में शक्कर मिला कि उसको मिकसी में अच्रे से फेट लें तरह को भी और इस तरह से उस औरत क का जो हमने मिकस्चर बनाया है मिकसी में फेट के उसका बड़ा हम इस तरह से पकोड़े की तरह चान लेंगे देखिए हमारा ये बड़ा का पकोड़ा त्यार हो गया है अब हम इसकी प्लेटिंग कर देंगे प्लेट में ये बड़ा हम इस तरह से रख लिए हैं इसके उपर हमने जो दही फेट के रखा है मिक्शर में इसके उपर हम ये लाल मिर्ची पाउडर भी लाएंगे दही बड़ा करिए मसाला है डाल मिर्ची पाउडर काला नमक मिलाएंगे इसमें जीरा पाउडर एड़ करेंगे और काली मिर्च पाउडर भी इसमें मिलाएंगे दही बड़ा का यही मसाला होता है देखिए और आप इसको खा के देखिएगा बहुत ही टेस्टी दही बड़ा आप घर पे तियार कर सकते हैं और फटाफट तियार कर सकते हैं